अब MAC address को थोड़ा सा और डिस्कस करते हैं। मैं फिर वापस आ जाता हूँ। तो ये तो ये चार चीज़ें हम चेंज करते हैं, ये फिफ्थ अपने आप होती है, पांचवी जो चीज़ है। अब हम देखते हैं कि एक्चुअल में होता क्या है। तो ध्यान रखना, हमारा कंप्यूटर एक डायरी और बनाता है। हमने पहले कहा था कि एक डायरी हमारे पास कौन सी होगी, DNS या WINS वाली। एक डायरी और हमारा कंप्यूटर बनाता है जिसको हम क्या बोल देते हैं, ARP diary, address resolution protocol. इसके अंदर क्या इंफॉर्मेशन होती है, जो IP address अगर किसी का ये वाला है तो उसका MAC address क्या है, IP address ये है तो उसका MAC address क्या है। तो ये वाली डायरी भी कंप्यूटर के अंदर मेंटेन होती है। बट शुरू में ध्यान रखना कि जब हम ये इस डायरी को चेक करते हैं, अब मैं सिस्टम पे जाके आपको दिखाता हूँ कि इसको मैं सी एल एस करके क्लियर कर देता हूँ। यहाँ पे भी थोड़ा सा सी एल एस करके मैं क्लियर कर देता हूँ। तो मैं इसको A R P minus A command से चेक करता हूँ। आप देखोगे कि ये डायरी शुरू में खाली है, A R P hyphen A, इसके अंदर कोई एंट्री नहीं है। तो ये कब आएंगे एंट्री, ये देखते हैं हम। तो ये मैं टेबल की बात कर रहा हूँ कि एक तो D N S WINS table हो गया, एक और वो टेबल मेंटेन करके रखता है ARP Table. तो ध्यान रखना कि उस टेबल के अंदर क्या होता है, IP address और MAC address का रिलेशनशिप। DNS के अंदर क्या होता है, नेम और IP address का रिलेशनशिप होता है। तो थोड़ा सा इसको समझने की कोशिश करते हैं कि कि आपस में इसका क्या लिंक है। तो भी इसको समझने के लिए लेके चलता हूँ कि सपोज मैं इन्हें फिर कहा है कि ए, आ, कि मेरा एक बेंगलोर में दोस्त है शेखर। अब मैं उसको क्या करना चाहता हूँ, एक पेन एज ए गिफ्ट भेजना चाहता हूँ, क्योंकि उसको पढ़ने लिखने का काफ़ी शौक़ है। तो मैं क्या करता हूँ, एक पेन उसको भेजना चाहता हूँ गिफ्ट। तो अब क्या करता हूँ कि मैं उसको पहले क्या करता हूँ, फ़ोन कॉल करता हूँ। अब मैं अपनी कॉन्टैक्ट लिस्ट से देख लेता हूँ कि भी उस शेखर का फ़ोन क्या है। तो मैं क्या करता हूँ, उसको डायल करता हूँ, ठीक है। तो क्या अब जैसे ही वो फ़ोन को उठाएगा, क्या मैं जो वो पेन है क्या फ़ोन के अंदर डाल दूँ, उससे वो वहाँ पे पहुँच जाएगा, उसके पास फ़ोन पेन पहुँच जाएगा? नहीं नहीं, आप क्या है कि फ़ोन के थ्रू आप लॉजिकली उसके पास पहुंच गए, आपको एक नंबर मिला, आप लॉजिकली उसके पास पहुंच गए हो, पर आप कोई फिजिकल सामान नहीं वहाँ पे भेज सकते। तो फिजिकल सामान भेजने के लिए मेरे को क्या पूछना पड़ेगा कि भाई शेखर तुम्हारा एड्रेस बता देना कि बेंगलोर में कहाँ पे ए, तुम्हारा एड्रेस है, मेरे को एग्जैक्ट एड्रेस बता दो। अब मेरे को क्या करना पड़ेगा, कोरियर वगैरह के थ्रू क्या करना पड़ेगा, उस physical address पे चीज़ भेजनी पड़ेगी।
ये ध्यान रखना है आपने। मीन शेखर उसका नाम हो गया मेरे दोस्त का, उसका जो भी फ़ोन नंबर है, ठीक है, वो उसका क्या हो गया, logical address हो गया। पर वो जो घर का एड्रेस है फिजिकल, वो अलग चीज़ है। इसलिए जो मेरे को सामान भेजना पड़ेगा वो मैं logical address पे नहीं, जो उसका फ़ोन नंबर है उस पर नहीं भेज सकता, ठीक है, मेरे को उसका एड्रेस पता होना चाहिए। सेम वे ध्यान रखना है कि जब यहाँ पे जो अब जब हम ये कमांड चलाने वाले हैं ping सी ट्वेंटी, ये एक तरह से शेखर हो गया। अब हमने कहा कि ping कमांड जब चलती है तो वो 32 बाइट, 32 बाइट भेजती है। अब 32 बाइट कोई बतिया गया फिजिकली वहाँ पे पहुँचाने हैं, किस सिस्टम पे, इस पे। तो भाई उसको क्या पता होना चाहिए, ये इस सिस्टम को क्या पता होना चाहिए, उसका MAC address पता होना चाहिए। बट भाई जब मैं ping सी ट्वेंटी करता हूँ तो वो क्या करेगा, पहले किस डायरी को चेक करेगा, DNS को चेक करेगा। DNS से उसको क्या पता लग जाएगा, उसका IP एड्रेस पता लग जाएगा। फिर वो IP एड्रेस से क्या पता करने की कोशिश करेगा, उसका MAC address पता करने की कोशिश करेगा, तब जाके डिलीवरी होगी। तो ध्यान रखना यहाँ पे जो सी ट्वेंटी है, जो कंप्यूटर का नाम है, वो मेरे दोस्त का नाम जो शेखर है उसके इक्वलेंट है। जो एड्रेस है, ये जो अभी आएगा एड्रेस एक सौ बहत्तर चौबीस दो पॉइंट बीस, ये उसके केस में उसका फ़ोन नंबर हो गया, इस केस में इसका एड्रेस हो गया। अब अगर मैं अब जैसे ही ping किया, उसने पैकेट का भेजने से पहले बत्तीस बाइट पहले क्या पूछा होगा उससे, उसका MAC address पूछा होगा, और MAC address पूछने के बाद उसने अपना किस टेबल के अंदर रख लिया होगा। तो मैं इसको अब जब ARP करूँगा तो मेरे को वो क्या दिखा रहा है, दो पॉइंट बीस का जो है MAC address क्या है, ये वाला MAC address है। तो इस केस में MAC address किसके बराबर हो गया, जो शेखर का फिजिकली बेंगलोर के अंदर जो उसका है घर, वो उसका क्या हो गया, physical address हो गया। तो आपने हमेशा रिलेट करके चलना है कि आपका नाम कंप्यूटर के नाम के बराबर हो गया, आपका जो फ़ोन नंबर है वो IP एड्रेस के बराबर हो गया, जो आप फिजिकली जहाँ पे रहते हो वो कंप्यूटर का क्या हो गया, physical address हो गया। तो इन तीनों का रिलेशन करना है। और यहाँ पे एक चीज़ और आप नोट करोगे कि भाई ये क्या है, इसका जो ये जो ARP Table है, ठीक है, उसके अंदर क्या एंट्री है, दो पॉइंट बीस और उसके MAC address की। अपनी नहीं करता क्योंकि मेरे को अपने घर का तो पता पता ही होगा। और ये क्या है, डायनेमिक लिखा हुआ है। तो इस डायनेमिक का क्या मीनिंग है, इसके लिए हम फिर समझने की कोशिश करते हैं कि सपोज अभी मैंने अपने दोस्त से शेखर से उसका एड्रेस पूछ के उसको पेन गिफ्ट भेज दिया। अब मैं दो तीन सालों बाद फिर उसको एक लैपटॉप गिफ्ट करना चाहता हूँ। अब मैं क्या कहता हूँ कि अब मैं क्या करता हूँ, उसी जो मैंने दो साल पहले उसका एड्रेस पूछा था उसी पे लैपटॉप भेज देता हूँ। अब भाई ज़रूरी तो नहीं होता कि पर्सन मतलब हमेशा एक ही जगह रहता रहता है। सपोज उसने शिफ्ट कर लिया है, अब उसका क्या हो गया कि भाई physical address चेंज हो गया है, तो मेरे को क्या चाहिए था, जब दो सालों बाद मैं फिर उसको कुछ लैपटॉप गिफ्ट की तरह भेज रहा हूँ तो मेरे को फिर क्या करना चाहिए था, उसको फ़ोन करके पूछ लेना चाहिए था भाई अब तुम्हारा एड्रेस क्या है, तो मेरे को उसी समय। इसलिए ध्यान रखना कि हो सकता है अब ये जो एक्स पी ट्वेंटी है उसका हो सकता है भी अगर हम फिजिकल सिस्टम ले तो उसका हो सकता है कोई लैन कार्ड ख़राब हो गया हो, उसकी जगह हमने रिप्लेस करके क्या कर दिया, सेकंड कर दिया, तो क्या होगा, अब तो चेंज हो गया होगा। हो सकता है वर्चुअल मशीन में भी हमने कुछ कर दिया हो मतलब अगर उसका। तो इसलिए ध्यान रखना कि इस केस में क्या है कि जैसे मैं अपने दोस्त के एग्जांपल ले रहा हूँ कि मेरे को कोई सामान फिजिकल भेजने से पहले एक बार फिर कंफर्म कर लेना चाहिए कि भाई एड्रेस क्या है। तो ये भी जो ARP Table की एंट्री है कुछ देर बाद चली जाती है। तो क्या है कि पैकेट भेजने से पहले वो क्या करता होता है, उसको एक ARP रिक्वेस्ट भेजता होता है कि भाई मेरे को बता दे भी तुम्हारा MAC address क्या है, उसको कुछ देर के लिए इसके अंदर रखता है। तो उसके बाद क्या है, इसलिए यहाँ पे जो आपका टाइप आ रहा है डायनेमिक का। अगर आपको लगता है कि भाई कभी इसने चेंज होना ही नहीं है या ख़राब होना ही नहीं है तो आप स्टैटिक एंट्री भी कर सकते हो, वो अभी हम नहीं देख रखे। थोड़ी देर बाद आप देखोगे ये एंट्री चली गई, तो अगर फिर हम ये ping करेंगे तो उससे पहले वो DNS से रिक्वेस्ट, DNS से वो फिर वो कर देगा। तो डायनेमिकली ये जनरेट आपकी एंट्री होती है। तो ये आपने ध्यान रखना है कि रिलेशनशिप क्या है तीनों का, ये बहुत ही ज़रूरी है इस रिलेशनशिप को समझना, चाहे वो आप किसी भी बहुत डीप जाना चाहते हो तो ये आपको रिलेशनशिप पता होना चाहिए। तो ये चीज़ आपकी क्या होती है, यूनिक होती है। इसका मतलब पांच चीज़ें होंगी हमारे पास, IP address, mask, नाम, वर्क ग्रुप और फिफ्थ चीज़ है MAC address, बट इसको हम चेंज नहीं करते हैं, ये बाय डिफ़ॉल्ट फिक्स ही होता है। और कितने बिट का होता है, 48 बिट का। IP address हमारा कितने बिट का होता है, 32 बिट का। इस चीज़ को आपने क्या करना है, ध्यान रखना है।